प्रश्न चार का पहला, एक समद्विबाहु त्रिभुज का असमान भुजा अड़तालीस सेंटीमीटर है, इसका परिमाप एक सौ आठ सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो लिखेंगे माना कि माना कि समद्विबाहु त्रिभुज समद्विबाहु त्रिभुज का बराबर भुजाओं में से बराबर भुजाओं में से प्रत्येक प्रत्येक ए में से प्रत्येक ए है और और असमान भुजा असमान भुजा बी बराबर अड़तालीस सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे प्रश्न में असमान भुजा दिया हुआ है अड़तालीस सेंटीमीटर, ठीक है, और इसका परिमाप दिया हुआ है, समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप दिया हुआ है। तो पहले हम बराबर भुजाओं में से प्रत्येक भुजा का लंबाई ज्ञात करेंगे, ठीक है, उसके बाद ही इसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। तो लिखेंगे यहाँ पे प्रश्न से प्रश्न से त्रिभुज का परिमाप, तो परिमाप कितना दिया हुआ है, समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप कितना दिया हुआ है, एक सौ आठ सेंटीमीटर। तो परिमाप दिया हुआ है एक सौ आठ सेंटीमीटर। तो त्रिभुज का परिमाप कैसे निकलता है, तो तीनों भुजाओं को जोड़कर। तो लिखेंगे अतः A plus A plus B बराबर एक सौ आठ सेंटीमीटर। तो यहाँ पे समद्विबाहु त्रिभुज में क्या है, दो भुजा बराबर है, जिसमें कि बराबर भुजाओं में से प्रत्येक ए है, ठीक है। तो दो भुजा बराबर है जो कि बराबर भुजाओं में से प्रत्येक ए है, तो ए प्लस ए हो जाएगा, यानी ए और ए दो भुजा हो गया जो कि बराबर है, और बी हो गया तीसरी भुजा। तो A plus A plus B लिख देंगे क्योंकि दो भुजा बराबर है, समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजा बराबर होता है। तो A plus A plus B बराबर एक सौ आठ सेंटीमीटर। तो ए प्लस ए क्या हो जाएगा, तो ए प्लस ए हो जाएगा दो ए प्लस बी, बी कितना दिया हुआ है अड़तालीस। देखिए बी हमें दिया हुआ है, यानी असमान भुजा जो कि आधार है, आधार दिया हुआ है, समद्विबाहु त्रिभुज का आधार कहें या असमान भुजा कहें एक ही बात है। तो बी दिया हुआ है कितना अड़तालीस सेंटीमीटर, तो बी के जगह पे अड़तालीस लिख लेंगे बराबर, ये बी है, ठीक है, बराबर एक सौ आठ लिख लेंगे। तो दो ए, दो ए बराबर कितना हो गया एक सौ आठ माइनस अड़तालीस, एक सौ आठ माइनस अड़तालीस, अतः ए बराबर कितना हो जाएगा, ए बराबर हो जाएगा, तो इसको घटाएंगे, आठ में से आठ गया शून्य, दस में से चार गया छः, यानी साठ हो गया। तो साठ बटा दो हो जाएगा क्योंकि दो गुना में है, बराबर के बायां तरफ दो गुना में है, तो दायां तरफ जाके दो भाग में हो जाएगा, यानी कितना आ गया, साठ को दो से भाग देंगे तो तीस, तो ए बराबर आ गया तीस सेंटीमीटर। सब सेंटीमीटर में यहाँ पे दिया हुआ है असमान भुजा और परिमाप, तो ये भी सेंटीमीटर में होगा। तो समद्विबाहु त्रिभुज का बराबर भुजाओं में से प्रत्येक को ए माने थे, तो बराबर भुजा देखिए आ चुका है तीस तीस सेंटीमीटर का है दोनों। अब हम इसका क्षेत्रफल का सूत्र लगाएंगे क्योंकि ए तो निकल चुका है और बी बी दिया हुआ है अड़तालीस, ठीक है, बी दिया हुआ है यहाँ पे अड़तालीस। तो अब यहाँ पे लिखेंगे अतः क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर, तो समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, तो समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र होता है एक बटा चार, एक बटा चार बी अंडर रूट चार A square minus B square minus B square, ये बी है, ये भी बी है। तो यहाँ पे ए बी क्या हुआ, तो ए हो गया बराबर भुजाओं में से प्रत्येक, तो बराबर भुजा में से प्रत्येक को ए लिखा गया है, ए हुआ, और जो असमान भुजा है उसको बी से यहाँ पे लिखा गया है, यानी जो आधार है, आधार को बी से, यानी असमान भुजा, तीन भुजा होता है समद्विबाहु त्रिभुज में, दो भुजा बराबर होता है, तो ए हो गया बराबर भुजाओं में से प्रत्येक, तो बराबर भुजा को ए से लिखा गया है यहाँ पे, और बी के जगह पे लिखना है असमान भुजा जो कि आधार हो गया। तो ए कितना है, तो एक बटा चार गुना बी, बी कितना है यानी असमान भुजा कितना दिया हुआ है अड़तालीस, तो बी के जगह पे अड़तालीस लिखेंगे, अंडर रूट चार गुना ए, ए यानी बराबर भुजाओं में से प्रत्येक कितना आया है, तो ए बराबर हम निकाले हैं तीस, तो ए के जगह पे तीस लिख लेंगे, और ए स्क्वायर यानी तीस का वर्ग माइनस बी स्क्वायर, तो बी के जगह पे अड़तालीस लिखना है यहाँ पे, क्योंकि बी क्या है समान भुजा, तो ए हो गया बराबर भुजाओं में से प्रत्येक और बी हो गया तीसरी भुजा यानी आधार या समान भुजा कह सकते हैं। तो इस तरह लिख लेना है। अब इसको हल करेंगे तो आ जाएगा इसका क्षेत्रफल। चार से देखिए इसको काटेंगे तो बारह चौक अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, तो बारह फिर अंडर रूट है, देखिए यहाँ पे बारह गुना एक बारह लिख देंगे क्योंकि अड़तालीस चार से कट चुका है बारह बार में। अब यहाँ पे लिखेंगे अंडर रूट चार गुना, अब देखिए तीस का वर्ग क्या होता है, तीन तिहाई नौ और दो शून्य दे देंगे यानी नौ सौ। तीस का वर्ग क्या हो जाएगा, तीस गुना तीस नौ सौ माइनस अड़तालीस का वर्ग, तो अड़तालीस गुना अड़तालीस करके देख लेते हैं, तो अड़तालीस गुना अड़तालीस, अठी अठी चौंसठ, आठ चौक बत्तीस, छः अड़तीस, आठ चौक बत्तीस, चार चौक सोलह, तीन उन्नीस, चार आठ दो दस, नौ तीन बारह, एक तेरह, एक एक दो। तो कितना आ गया दो हजार तीन सौ चार। तो दो हजार तीन सौ चार लिख लेंगे, अड़तालीस का वर्ग। अब इसको लिखेंगे यहाँ पे बारह अंडर रूट नौ सौ गुना चार करेंगे तो नौ चौक छत्तीस, यानी तीन हजार छः सौ। देखिए नौ चौक छत्तीस और दो शून्य, यानी तीन हजार छः सौ आ जाएगा। नौ सौ गुना चार माइनस दो हजार तीन सौ चार बराबर बारह अंडर रूट, अब घटाएंगे, दस में से चार गया छः, देखिए दस में से चार गया छः, ये हो गया नौ, नौ में से शून्य गया नौ, ये हो गया पाँच, पाँच में से तीन गया दो, तीन में से दो गया एक, यानी कितना आ गया एक हजार दो सौ छियानवे। घटाने पे एक हजार दो सौ छियानवे। अब लिख लेंगे बारह गुना, अब एक हजार दो सौ छियानवे का वर्गमूल निकालेंगे, ठीक है। तो एक हजार दो सौ छियानवे का वर्गमूल क्या हो जाएगा, तो एक हजार दो सौ छियानवे का वर्गमूल निकालेंगे इस तरह से। तो तीन तिहाई नौ, तीन आ गया, बारह में से नौ घटाएंगे तो तीन, यहाँ पे जोड़ देंगे, नौ छः को उतार देंगे, तीन सौ छियानवे हो गया। तो छः लिखेंगे, छः छः छत्तीस, छः छः छत्तीस, तीन उनचालीस, यानी छत्तीस का वर्गमूल है। तो छत्तीस का वर्ग है एक हज़ार दो सौ छियानवे, ठीक है। तो एक हज़ार दो सौ छियानवे का वर्गमूल क्या हो गया छत्तीस, तो यहाँ पे लिख देंगे छत्तीस। अब इसको गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, बारह छक बहत्तर, हाथ में रहा सात, बारह तिया छत्तीस, सात तैतालीस, यानी चार सौ बत्तीस। और यहाँ पे सेंटीमीटर में दिया हुआ था परिमाप ये सब, भुजा ये सब, तो क्षेत्रफल हो जाएगा वर्ग सेंटीमीटर में, यानी चार सौ बत्तीस वर्ग सेंटीमीटर इसका क्षेत्रफल आएगा। समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना आएगा, चार सौ बत्तीस वर्ग सेंटीमीटर। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।